अगर आप फ्राइस के शौकीन हैं तो आज मैं आपको लोडेट या पीजा फ्राइस की बहुत ही उनीक सी रेसिपी बताऊंगी इसका हम क्रीमी चीजी सास घर में ही तियार करेंगे उपर से आपनी मर्जी की टॉपिंग करें और इंजॉय करें चले हम रेसिपी स्टार्ट कर जिसमें अनियन पेस्ट फो टेबल स्पून चाहिए होगा वन टेबल स्पून हमें गार्लिक पेस्ट चाहिए होगा इसके लावा ग्रीन पिकल चीली से मेरे पास जो कि मैंने होम मेट खोद ही तियार की है इसकी भी रेसिपी मैं आपको अपनी नेक्स वीडियो में बताऊं इसके लावा मस्टर्ड पेस्ट हमें हाफ टीजपून चाहिए और ग्रीन चिली चाहिए वन टेबल स्पून दो हरी मिचले ले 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 चार से छे चीज स्लाइसे है मेरे पास आप छोटे वाले चीज की टिकिया भी ले सकते हैं तू टेबल स्पून बटर को आपने मेल्ट क अट करदे हैं और हलका सा इसको हमने साथे करना है बहुत जादा देर नहीं पकाना है तर्थी सेकंड के लिए आप इससे पका वीचे इसके बार इसमें समीलिक डिक पेस्ट पर दे कर देम इसमें मेल्ग सिंसकहर हुम पास दो वालिक पास льया है अएच्य तरह आपिões करेन तोड़ा सा बॉइल आने दें इसको आप अब इसमें हमने जो हमारे बस चार से छेस चीज स्लाइसे हैं वो आपने समैट कर देना है मैंने यलो वाले चीज लिए इससे बहुत भुशुरत सा कलर आ जाएगा और अब इसको आपने हलका हलका लाते हुए इसको मेल्ट करना है एक दो मिनिट में ही चीज मेल्ट होना शुरू हो जाएगा अच्छी तरह से आपने इसको स्मूथ सा एक सौस बनाना है अब इसमें हम चुटकी सी सॉल्ट एट करेंगे और चुटकी ही रेड चिली फ्लेक्स एट कर देंगे यह ऑप्शनल है इसमें थोड़ा स्पाइसी सा अच्छा सा तेस्ट आ जाएगा सॉस में और अब हम इसमें हाफ टी स्पून मस्टर पेस्ट एट करेंगे जिससे बहुत ही मसेदार सा सॉस बनेगा हमारे पीजा फ्राइस के लिए वन फो टी स्पून औरिगान पाउडर एट करेंगे इससे हलका सा में पीजा वाला फ्लेवर आ जाएगा टच देगा तीन से चार मिनिट आपने इसको पकाना है जब तक कि आपको लगे कि अब सॉस अच्छा सा थिक हो गया है और अब हमारी सॉस त्यार हो चुकी है इसको हमें एक साइट पर रख देंगे एक और सॉस हमने बनानी है टू टेबल स्पून हाट सॉस और सिक्स टेबल स्पून पिजा सॉस के साथ यह बहुत ही मज़े की स्पाइसी सी सॉस बनती है और इसको हम पिसा फ्राइस के साथ ही इसके अंदर मिक्स करेंगे अब आती है बारी फ्राइस की और मैं यूज़ कर रही हूँ यहां पर फ्रोजन फ्राइस मैंने घर के फ्राइस में भी यह ऐसे की बिनाई हुई है आप चाहें तो घर के यूज़ कर ले या फ्रोजन यूज़ कर ले अच्छे से गोल्ड ब्राउन होने तक हम फ्राइस को कुप करेंगे और इसको आप निकाल लेजिए अब अब मेरे पास एक ब्लेट के करीब फ्राइस हैं होम मेट मेरे पास चिली सेंपिकल्ट और जो हमने सॉस तेयार किया हुआ है और ओलिव सेंब्लैक चलेंजी अब हम असेंबलिंग की तरफ आते हैं जो भी जिस भी दिश में आपने सर्विंग करनी है उसमें सबसे पहले आपन करने हैं उसके उपर जो हमने रेड हट सॉस बनाया है वो एट कर देना है और इसके बाद जो हमारा करीमी चीजी मसिष्धणार सा सॉस हमने बनाय था ओप आपने इसमें पर गrechtर देना है और इसको रिपीट करें दोबारे से आपने इसमें फ्राइस डालने अब जितने भी fries मैंने सारे add कर दी हैं और इसके पर जितना भी मेरे पास hot sauce है वो सारे का सारे मैंस मैं add कर दूँगी यह जो hot sauce है बहुत अच्छी तरह से अदर तक fries में चला जाता है बहुत tasty लगता है अब जो हमारा best मसेदार सा sauce है यह हमने add कर देना है creamy और cheesy sauce और आप यकिन करें यह fries आप जरूर बनाएं आपके friends आ रहे हों या घर पे ही आप बनाएए और आप देखें कितने अच्छे लगेंगे आपको इसके उपर आपने olives गानिश कर देने हैं और जो मेरे पास home made pickle chillies हैं इसको भी आप इस पे लगा दीजे और हमारे जो पेज़ा या loaded fries हैं वो बिल्कुल ready हो चुके हैं इसके उपर garnishing थोड़ी बहुत और करेंगे हम हलके से red chili flakes उपर sprinkle कर दूँगी मैं आप यह जरूर try करें और बताइएगा कि आपको कैसे लगे fries अमीद है आपको आज की recipe बहुत अच्छी लगी होगी अल्हाफिस